Hello everyone, I am Himachal Singh, welcome to the Investment Ka Funda channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज एक ऐसा ही मिड कैप कैटेगरी का म्यूचुअल फंड्स का रिव्यू लेकर आया हूं। Review in the sense of कि उसने कब से इंसेप्शन से अब तक कितने रिटर्न बनाकर दिए हैं। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि मार्केट में बहुत सारे फंड्स अवेलेबल हैं हर कैटेगरी में, small cap, large cap, mid cap, multi cap, flexi cap, mid and large cap, ठीक है। तो वहां पर आपको सिलेक्शन करना बड़ा मुश्किल सा हो जाता है, लेकिन ये डेटा मैं इसीलिए आपके साथ शेयर करना चाहता हूं, कोशिश करता हूं जिससे आपको ऑब्जर्वेशन आपकी स्ट्रांग हो कि यदि हमने किसी पर्टिकुलर स्कीम में Investment कर भी लिया तो रिटर्न कैसे बनते हैं लॉन्ग पीरियड में। यदि आपके आधा एक दो परसेंट तक रिटर्न कम भी बनेंगे, लेकिन आप मानकर चलिए आपका पैसा जो बनेगा ना, जो मल्टीबैगर पैसा बनता है वो कब बनेगा? लॉन्ग टर्म में ही बनेगा, ठीक है। तो यदि आप सोचते हो कि आप ज्यादा पैसा लगाकर छोटे टाइम फ्रेम में भी पैसा बना लोगे तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। आज मैं बात कर रहा हूं यहां पर सुंदरम मिड कैप फंड के बारे में, लेकिन रेगुलर प्लान का ये डेटा है तो उसी हिसाब से आप कंसिडर कीजिए। रेगुलर डायरेक्ट से फर्क यही पड़ता है, आपको पता है जैसे कि एक्सपेंस रेशियो जो डायरेक्ट प्लान में वो कम देना पड़ता है, सीधा सीधा एक डेढ़ परसेंट के रिटर्न, एक परसेंट के मोटा मोटा मान सकते हो कि डायरेक्ट प्लान में आपको ज्यादा मिल जाएंगे। यदि बात करें इसकी एनएवी की, जब तक का मैंने डेटा लिया है तो उस समय 22 फरवरी 2024 को इसकी एनएवी ग्यारह सौ दो रुपए साठ पैसे के लगभग थी। फंड हाउस का नाम है सुंदरम म्यूचुअल फंड और जी लॉन्च डेट थी इस फंड की 30 जुलाई 2002। कितना पैसा बनाकर दिया है, कितना रिटर्न दिया है, कितना गुना पैसा बना दिया है, लगभग 110 टाइम्स इसने अपने जो है इन्वेस्टेड अमाउंट को, मतलब पैसे को 110 गुना टाइम्स बढ़ा दिया है। यदि रिटर्न की बात करें तो 20% से ज्यादा बैठता है ये एक्सआईआर के केस में। 30 जुलाई 2002 से अब तक लगभग 21.58 इयर्स का टाइम हो चुका है, साढ़े इक्कीस साल का टाइम लगभग इस फंड को जो है लॉन्च हुए हो चुका है। कुछ फंड अब इसमें हाईलाइटेड नहीं है इतना, हो सकता है आप लोगों ने भी इस फंड में निवेश ना किया हो, लेकिन देखिए रिटर्न सिंस लॉन्च की यदि बात करें 24.39% के रिटर्न बनाकर दे चुका है। एसेट्स की बात करें तो 10,112 करोड़ की एसेट, जबकि मैं बात कर रहा हूं डेटा की 22 फरवरी तक इसकी जो है हो चुकी थी, ठीक है। और एसेट जो है एयूएम साइज ये थोड़ा बहुत ऊपर नीचे डे वाइज भी होता रहता है। एक्सपेंस की रेशियो की बात करें रेगुलर प्लान की 1.78% का है। निफ्टी मिड कैप 150 टीआरआई इसका बेंचमार्क इंडेक्स है जिससे इसके स्टॉक्स लिए जाते हैं। और फॉर कैलकुलेशन का एग्जांपल मैंने लिया है तीन हजार रुपए की एसआईपी यदि आपने की होती उसी डेट में, एसआईपी स्टार्ट डेट क्या है 31 जुलाई 2002 नेक्स्ट डे, और इसको कंटिन्यू किया है 22 फरवरी 2024 तक, जो कि रिसेंट डेट है, रिसेंट के मंथ की, ठीक है। तो यहां पर जो एक्सआईआर के रिटर्न मिले इस पीरियड में 20.78% के मिले, 20.78% के मिले हैं। इंस्टॉलमेंट गई है हमारी यहां पर दो सौ उनसठ और Investment अमाउंट हुआ है हमारा सात लाख सत्तर हजार, सेवन पॉइंट सेवन सेवन लैक्स, जिसको बना दिया है एक करोड़ ग्यारह लाख रुपया।
सात लाख सतहत्तर हजार का बन गया है एक करोड़ ग्यारह लाख रुपया। तो क्या ये आपको मल्टी बैगर रिटर्न नहीं नजर आते हैं? तो इस डेटा को दिखाने का पर्पस केवल इतना ही था कि यदि आप इन्वेस्टेड रहोगे लॉन्ग टर्म के लिए और आपने कोई ठीक ठाक सा फंड सेलेक्ट कर लिया है, ऐसा भी नहीं कि केवल टॉप के फंड आपने सेलेक्ट कर लिए हैं तभी रिटर्न बनेंगे, नहीं, बहुत सारे फंड्स ऐसे हैं जो कि बिल्कुल साइलेंटली, जिन पर कोई चर्चा ही नहीं होती है। अब चर्चा किन पर होती है? या तो आपने टीवी में न्यूज में देख लिया हो, किसी इन्फ्लुएंसर ने बता दिया हो, किसी आपको मतलब डिस्ट्रीब्यूटर ने बता दिया हो। और डिस्ट्रीब्यूटर कौन सा फंड बताएगा? जिससे कि डिस्ट्रीब्यूटर को ज्यादा फायदा होगा, एएमसी को ज्यादा फायदा होगा। डिस्ट्रीब्यूटर वो फंड आपको कभी नहीं बताएंगे जिनसे कि उनका कमीशन कम हो। कमीशन कैसे मिलता है? एक्सपेंस रेशियो के फॉर्म में आपसे जो एएमसी चार्ज करती है उसी का कुछ भाग जो है डिस्ट्रीब्यूटर को मतलब दे दिया जाता है। तो ये सीधी सी कहानी है लॉन्ग टर्म पीरियड की। तो Sundaram mid cap fund ने भी बहुत शानदार रिटर्न बनाकर दिए हैं। इतने शानदार रिटर्न मुझे लगता है कि यदि मिलते रहें आगे भी तो मल्टी बैगर रिटर्न हर किसी के बन जाएंगे और वेल्थ हमेशा क्रिएट होती रहेगी। चलिए, डेटा पसंद आए तो लाइक शेयर अवश्य कीजिए। मिलते हैं फिर कल एक अच्छी सी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।